हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बढ़िया होंगे। तो आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक यूनिक सा आइडिया। वीडियो के एंड तक बनी रहिएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ लिया है मैंने इस तरीके का पानी का पाइप। तो कई बार क्या होता है कि जो ये पानी के पाइप होते हैं ना, वो टूट जाते हैं और इनके अंदर स्क्रैच भी आ जाते हैं और हम क्या करते हैं, ऐसे पानी के पाइप को बेकार समझकर फेंक देते हैं। तो आज मैं इससे रिलेटेड ही एक आइडिया आपको शेयर कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ लेंगे हम ये इलेक्ट्रिक टेप आती है ना ब्लैक वाली, तो इसको मैं यूज़ कर रही हूँ। तो सबसे पहले जो इसका पाइप के दो मुँह है ना, इनको आपस में हम बंद करेंगे। इस टेप से मैं इन दोनों को आपस में जोड़ दूँगी। तो ये देखिए, इस तरीके से हमें इन दोनों को बंद कर देना है। आपको पता ही है जो ये इलेक्ट्रिक टेप होती है काफ़ी मजबूत होती है और वायर वगैरह को भी जब हम इसे टेप से करते हैं ना तो काफ़ी ये मजबूती का काम भी करती है और अच्छे से पेस्ट भी हो जाते हैं वो चीज़ें। तो इस तरीके से यहाँ पर मैं इलेक्ट्रिक टेप यहाँ पर लगा देती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये लगा दी है मैंने और ये इस तरीके से हमारा रिंग बनकर तैयार हो गया। काफ़ी ये टाइट हो गया और मजबूत भी हो गया है इस तरीके से। तो फ्रेंड्स, अब मैं क्या करूँगी, अब मैं ले रही हूँ मार्कर और हम क्या करेंगे, इसके अपोजिट ना देखिए यहाँ पर इस तरीके से हम निशान लगा देंगे। तो यहाँ आपको ये नज़र आ रहा होगा, इस तरीके से मैंने निशान लगा दिया है। तो फ्रेंड्स, अब हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर मैं ये ले रही हूँ अपना ये पुराना दुपट्टा। तो आप इसकी जगह कोई भी अगर रिबन है तो वो भी ले सकते हो। तो इस दुपट्टे की इस लेस को मैं निकाल लूँगी और इसको ही यूज़ करूँगी। अगर आपके पास कोई लेस नहीं है तो आप क्या कर सकते हो, डोरी ले सकते हो या कुछ भी जो भी आपके पास सामान हो उसको यूज़ कर सकते हो। तो इस तरीके से जो हमने निशान बनाया है ना, उसके ऊपर मैं इसको बांध दूँगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने बांध दिया है। और आप क्या करेंगे, देखिए ये रिंग है ना, इससे थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा मैं यहाँ पर ले रही हूँ। इस तरीके से नाप लीजिए आप अंदाजे से। तो यहाँ पर नापने के बाद क्या करूँगी मैं, इसको मैं इस तरीके से नापने के बाद लेंगे और इसका डबल ये ना इस तरीके से हम देखिए इस तरीके से हम लेंगे, नाप लेंगे और यहाँ पर ना जहाँ निशान लगाए हैं यहाँ पर इसको कट कर लेंगे। और इस जो लेस है ना इसको कट करने के बाद यहाँ पर मैं इसको बांध दूँगी। तो फ्रेंड्स, हमें इस तरीके से ही इसको बांध लेना है। तो ये हमारा एक तरफ के ये दो निशान जो है वो कंप्लीट हो गए हैं। अब इसी तरीके से हम क्या करेंगे, जो दो निशान बचे हुए हैं ना वहाँ पर भी हम इस लेस को लेंगे और एक तरफ से बांधेंगे और इसके नीचे से निकाल के ना जो पहले बांधी थी इसी तरीके से निकालेंगे और इसको भी हम यहाँ पर काट कर बांध देंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए यहाँ पर मैं इसको भी बांध देती हूँ। तो इस तरीके से हमें इन दोनों को, चारों को बांध देना है। तो ये हमारा इस तरीके से बन जाएगा। देखिए मैं आपको बांध कर दिखा देती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये देखिए ये चारों ना हमें ऊपर पकड़ने हैं और अब क्या करना है, ऊपर ना इन चारों को इकट्ठा करके बांधना है, नोट लगा देना है। तो यहाँ देखिए ये मैंने चारों को बांध दिया था और इस तरीके से ये हैंग करने के लिए ना मैंने यहाँ पर एक नोट लगा दिया है। और क्या करेंगे, सीज़र से ना जो एक्स्ट्रा निकल रहा है वो हम इसको कट कर देंगे। तो ये इस तरीके से देखिए चारों मेरे ये बांधी है और बन जाएगा। अब क्या करेंगे, लेस लेंगे और लेस की ना हम छोटी छोटी इस तरीके से देखिए यहाँ पर दिखा रही हूँ मैं, इतनी जो लंबी है पट्टियाँ से निकाल लेंगे। देखिए इस तरीके से नाप के ना मैं निकाल लेती हूँ। तो जितनी भी इस लेस में से निकलेगी उतने पीस मैं इसके कट करके निकाल लूँगी। तो फ्रेंड्स आप अगर चाहो तो यहाँ पर जो मार्केट में रिबन मिलते हैं ना, आप उनको भी यूज़ कर सकते हो, या घर के अंदर कोई भी पतले पतले कपड़े की पट्टियाँ बनाकर उनको भी काट कर यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ जो जितना भी मटेरियल मैं यूज़ कर रही हूँ ना, सारा घर में जो मुझे ईज़िली मिल गया मैं उसको ही यूज़ कर रही हूँ। तो इस तरीके से देखिए मैंने इसको काट लिया है। और अब क्या करेंगे, जो रिंग है ना हमारा, हम इनके बीच में ना एक एक करके इनको यहाँ पर बाँध देंगे। देखिए यहाँ पर टैग कर देती हूँ, अच्छे से गीठा लगानी है ताकि ये निकले ना। तो मैं यहाँ पर हर जो ये हमने कट करके लेस के पीस निकाले ना, इनके ऊपर दो नोट लगा दूँगी, कस के बाँध दूँगी। तो इस तरीके से हमें चारों जितनी भी है पीस उनको बाँध देना है इस रिंग के ऊपर। और अगर बांधने के बाद अब फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, तो देखिए ये हमारा इस तरीके से बन जाएगा। देखिए अभी दिखाती हूँ मैं आपको। तो फ्रेंड्स देखिए चारों मैंने बांधी है जितने भी थे, और इस तरीके से ये बन गया है। क्या अब मैं फ्रेंड्स क्या करूँगी, जो ये एक्स्ट्रा निकल रहा है ना, ये जो देखिए लेस का पार्ट, उनको हम फिनिश करेंगे, फिनिशिंग करेंगे, उनको भी कट करके अलग कर देंगे। तो इस तरीके से मैं चारों को जितने भी पार्ट्स निकल रहे हैं इनके एक्स्ट्रा उनको कट कर देती हूँ। तो फ्रेंड्स अगर मेरी थोड़ी सी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिएगा। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स मैंने चारों सारे के सारे कट करके निकाल दिए हैं और ये इस तरीके से बन गया है। अब मैंने फ्रेंड्स जो ये हमारा ग्रीन वाला दुपट्टा लिया था ना, जिसमें से मैंने लेस निकाली थी, उसमें से ही ये देखिए इतनी चौड़ी मैंने ये पट्टी कट करके निकाल ली है। और हमें क्या करना है, ये जो ये रिंग है ना पाइप का, इसको हमें अब कवर करना है। तो इस तरीके से मैं इस जो ये पट्टी निकाली है हमने, इसको हम इस तरीके से इसके ऊपर लपेट देंगे। जैसे मैं लपेट रही हूँ ना, आपको ऐसे ही टाइट पकड़ के लपेट देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप जो रिबन आते हैं ना वो भी ले सकते हो, या फिर आप जो भी कपड़ा है वो यूज़ कर सकते हो। पुराना ज़रूर नहीं है कि आप मार्केट से ही कुछ नया ख़रीद कर लाओ और उसको ही यूज़ करो। तो देखिए और फ्रेंड्स क्या करेंगे, देखिए जो हमने ये लगाई थी ना लेस, तो इसकी जो नॉट लगाई थी हमें, उसको हमें नीचे की साइड रखना है और इसको इस तरीके से कवर करना है ताकि ये दिखाई ना दे। देखिए मैं आपको करके दिखा रही हूँ, इस तरीके से हमें इसको कवर करना है। आसानी से हो जाता है, बिल्कुल भी आपको ये दिखाई नहीं देगा, बिल्कुल ही फिनिशिंग वाले काम आपको नज़र आएगा इसमें से। तो आपको मैं अब ये पूरा रिंग कवर करके दिखा देती हूँ किस तरीके से बनकर ये तैयार होएगा। तो फ्रेंड देखिए ये हो गया हो, इसका जो लास्ट वाला पार्ट बचा है ना, अब हम क्या करेंगे यहाँ पर तो मैं इसको मैं सुई धागे से सिल दूँगी। तो इस तरीके से आप या तो सुई धागे से इसको सिल सकते हो या फिर आप हॉट ग्लू गन आती है ना उसको से भी इसको पेस्ट कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर फेविकॉल से भी इसको पेस्ट कर सकते हो। तो देखिए इस तरीके से ये हमारा बनकर हो जाएगा तैयार। फ्रेंड्स अब क्या करूँगी मैं, यहाँ पर लूँगी ये जो हमारी क्लॉथ क्लिप आती है ना उनको, आपको पता ही है ये जो क्लॉथ क्लिप होती है ना इसके पीछे इस तरीके से एक ये रिंग लगा होता है। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ पर, ये देखिए इस तरीके का ये रिंग लगा होता है ना। हम क्या करेंगे इस रिंग के अंदर ये जो हमने ये लेस यहाँ पर चार लगाई थी ना कट करके, हम इनकी रिंग को क्लॉथ क्लिप को इसके अंदर लगा देंगे। अच्छे से सारी लगा देती हूँ मैं और लगाने के बाद दिखाती हूँ आपको। देखिए ये इस तरीके से बनकर तैयार हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स इसको कैसे यूज़ करी हूँ मैं, देखिए यहाँ पर मैंने इसको वॉल के ऊपर हैंग कर दिया है आपको दिखाने के लिए, और इसके अंदर मैंने ये छोटे-छोटे जो क्लॉथ्स हैं ना वो लगा दिए हैं। तो फ्रेंड्स हमारे घर में अक्सर क्या होता है, जब छोटे बच्चे होते हैं ना उनके सबसे ज़्यादा कपड़े होते हैं और इनके जो छोटे-छोटे कपड़े होते हैं ना उनको सुखाने के लिए छत पर जगह भी नहीं मिल पाती है, और ख़ासकर जब बारिश और सर्दियों के दिन आते हैं ना तो ये दिक्कत तो होती है हर लेडीज़ को। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इस तरीके से ये छोटा सा एक आइडिया मैंने आपको शेयर किया, आप इस तरीके से घर में इसको बना सकते हो और अपने कमरे या विंडो के ऊपर इसको हैंग कर सकते हो। तो यहाँ तो मैंने इसको कील के ऊपर हैंग किया है, आप चाहो तो इसके अंदर हुक लगा करना इसको वायर के ऊपर भी हैंग कर सकते हो। और फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर मैंने इसके अंदर खाली फोर क्लिप्स ही लगाई है, आप चाहो ना इसके अंदर और भी सारी ज़्यादा क्लिप लगा सकते हो जितने आप चाहो। तो इस तरीके से ये ईज़िली मैंने एक छोटा सा आइडिया आपके साथ शेयर किया है। तो मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट यूज़फुल वीडियो में। Thank you for watching. Bye bye friends.